कार्टिक पुर्णिमा पर गंगास्त्नान को वैदिक और धार्मिक महत्व माना गया है प्रबोधिनिये कादिशी के दिन से ही गंगास्त्नान की प्रक्रिया शुरू होती है और पुर्णिमा के दिन समाप्थ होती है जोति शास्तर के अनुसार इस बार साल के दूसरा चंद ग्रहन लगा या खरक स्तोधित ग्रहन कहा जाता है चंद ग्रहन में गंगास्नान से अनन्दफल प्राप्ति के सैयों के साथ तेगरा के विभिन गंगा घाटों पर गंगास्नान को लेकर शद्वालूओ की बड़ी भीर उमर परी सुब़ चार बजी से ही सभी घाटों पर श्रधालूओं का जमावरा शुरू हो गया है तेगरा के आयोध्य घाट पर गंगस्नान को लेकर पूरे छेत्र में मेला और उत्सब जैसा महौल दिखा लंग घाट से लेकर गुपता बांध तक श्रधालूओं की बहुत बड़ी हुजुम से घाट तक लोगों को आने जाने में भी काफी मशक्कत करनी पड़ी वहीं गुपता बांध से लेकर NH 28 अयोध्य चोट पर दूरदराज से चलकर आय श्रधालूओं तथा गारी एवं मोटरों से पूरा रोध भरा हुआ था मधुरापूर सुरे नारायन बोलजर घाट के अका भी नजारा देखने योगी था इसके अलावा अन्ने घाटों पर भी गंगस्तान को लेकर दिन बर श्रधालूओं की अच्छी खासी भेड लगी रही अपने बच्चों के नामांकन है तू लॉगिन करे www.rpsbiharsaric.com करवाए अपने बच्चों का फ्री नामांकन पता डीडीसी आवास के पीछे नालंदा हिल्थ क्लब रोड एत्वारी बाजार बिहार शरीफ नालंदा अधिक जानकारी के लिए विजिट करे www.rpsbiharsaric.com